मजबूर मुझरम चचा रहीमू एक महरबान आदमी थे। उनके पास बहुत सारी बकरियं थी। उनका बेटा रोजाना उनका दूग निकाल कर बेचता था। एक दफ़ा वो मकान के पीछे बने बारे में दूग निकालने गया तो उसे अपनी एक बकरी कम लगी उसने सोचा बकरी शायद कोई चूरा कर ले गया है। बो बाप के पास गया और बताया कि बारे से एक बकरी ग नायब हो गई है। चचा रहीमू को हैरत हुई। अचानक इनके बैटे का ध्यान खसाई नवरे की तरफ चला गया। इसने शर्प का इजहर अपने बाबा से किया तो चचा रहीमू नवरे ने कहा बूरी बात किसी पर रिखाम नहीं लगाते। तुम कहते हो तो आज हम दरफट के पीछे चपकर निगरानी करेंगे। जब चचा और उनका बैटा दरफट के पीछे चपे हुए थे तो खसाई उनकी एक बकरी उठा कर ले जा रहा था। चचा को अपनी उंखो पर यकिन ना आया। इन्होंने नवरे को आवाज दे कर रोका और पूछा ऐसी किया बात हो गई कि तुम शोरी करने लगे। नवरे ने कहा चचा मुझे मुझे मुआफ कर दी। जानवरों में बीमारी फैलने से मेरा कारोबार नहीं चल रहा। मेरी मुँ घर पर बीमार प अज़ा है कि तुम सुबर से शाम तक मेरे बैटे के साथ बकरीन चराया करोगे। इसके बदले में तुम्हारी मां का इलाज कराऊंगा और खाना भी दूगा।